हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए कल हमने वीडियो बनाई थी, अगर नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा, और उसमें पूछा था एक सवाल, जिन्होंने दिया है सही जवाब उनको मिलने वाला है बुक, उनका नाम लास्ट में बताऊंगा और क्या है सही जवाब वो भी लास्ट में बताऊंगा। एक बहुत ही गुड न्यूज़ आप सबके लिए, आप सब सीखना चाहते हो बट फंड की कमी के कारण सीख नहीं पाते। वहां पर अगर आप हमारे लिंक से जीरोधा, अपस्टॉक या एंजल कहीं भी अकाउंट ओपन करते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आपको स्पेशल Telegram में भी ऐड करेंगे, stock के लेवल भी मिलेंगे और आपको स्ट्रैटेजी भी मिलेगी जिससे आप ट्रेड करके कमा सकते हो। तो ये एक बहुत यूनिक ऑफर है हमारे भाइयों के लिए, हमारे परिवार के लिए, क्योंकि आपको क्या चाहिए, एक सपोर्ट जो सही तरीके से गाइड कर सके, वो मिलेगा हमारे साथ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अकाउंट ओपन करने के बाद google form भरना बिल्कुल ना भूलें, तभी हम आपको वो सारी फैसिलिटी दे पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की stock आपकी डिमांड की है, बहुत छोटा सा stock है जिसके बारे में बहुत सारी बातें हो रही है कि साठ रुपए का stock छह सौ हो सकता है, ऐसा बहुत सारा कुछ मीडिया में चल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूं। तो क्या है कहानी जानते हैं, लेकिन लर्निंग और Earning को शुरू रखना है, क्योंकि लास्ट में पूछूंगा आज की वीडियो से क्या सीखा, और जो सही जवाब देखेंगे उन्हें मिले, जो सही जवाब देंगे उन्हें जीतने का मौका मिलेगा मेरी साइन की हुई बुक। देखिए टेक्नोलॉजी क्या है हमारे डीएनए में, मतलब ये मैं नहीं कंपनी बोल रही है। एक ऐसी स्मॉल कैप कंपनी जो अपनी इंडस्ट्री की लीडर है और इंडस्ट्री में 50% मार्केट share है इस कंपनी के पास। इतना ही नहीं, Reliance Jio, Airtel, L N T, B S N L, Bharat Electronics, Tata जैसे बड़े बिजनेस ग्रुप क्लाइंट है। मार्च 2020 में इसका लो था आठ रुपए दस पैसे, जैन 2022 में इसका हाई लगा एक सौ एक रुपए पैंतीस पैसे, परसेंटेज वाइज ग्यारह सौ इक्यावन परसेंट का रिटर्न, वो भी सिर्फ एक साल दस महीने में। अपने इन्वेस्टर को धमाकेदार रिटर्न दिया, तो रिटेलर भाई को तो पसंद आएगा ही आएगा और वो सवाल पूछेंगे ही पूछेंगे। और सिर्फ इतने नाम देखकर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, तो सुननी चाहिए लास्ट तक बात। तो सवाल आता है कि इतना अच्छा क्लाइंट बेस होने के बाद, मार्केट लीडर होने के बाद, इतना अच्छा रिटर्न देने के बाद आखिर ये stock अपने इन्वेस्टर को परेशान क्यों कर रहा है? परेशान कर रहा है ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अपने ऑल टाइम हाई से 49% गिर चुका है और अभी रिकवरी के बाद भी 38% नीचे ट्रेड कर रहा है। आज मैं आपको इस stock का नाम गेस करने नहीं बोलूंगा, मगर एक सवाल जरूर पूछूंगा। इस सवाल का जवाब आपको वीडियो में ही मिलेगा, इसलिए वीडियो ध्यान से देखिएगा। सवाल है कि ऐसी कौन सी चीज है जिसके बिना अभी के टाइम में रहना मुश्किल है? आप अपना जवाब कमेंट में कर सकते हैं या वीडियो में खोज सकते हैं। इस कंपनी का नाम है HFCL लिमिटेड। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब। ये कंपनी क्या करती है, इसका फाइनेंशियल कैसा है, क्यों गिर रहा है, कब रिकवर होगा, और सबसे जरूरी सवाल, क्या बाय कर सकते हैं और 600 की कहानी जो चल रही है वो सही है कि नहीं, वो जानना जरूरी है। तो सब मिलेंगे आज की वीडियो में। अगर आप चाहते हैं डेली stock लेवल मिले, एक्सपायरी के दिन ऑप्शन का कुछ मजेदार मिले, हर संडे को लर्निंग स्ट्रेटजी की वीडियो मिले, तो यूट्यूब मेंबरशिप आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप एक सीरियस ट्रेडर हैं तो, जहां आपको स्क्रीन पर प्रूफ दिख रहा है कि कैसे कई सारे stock में पैसा बना, ऑप्शन के दिन बैंक निफ्टी में ट्रेड दिया, संडे को स्ट्रेटजी की वीडियो दी, तो ये ऐसी अनगिनत चीजें मिलने वाली है, तो मौका जाने ना दें और अभी का भी ज्वाइन करें। और अगर आप एक नॉर्मल ट्रेडर हैं तो Telegram में भी हम लेवल देते हैं, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो कोई ये ना कहे कि हम Telegram में फ्री ट्रेड नहीं देते, वो मेरी कमिटमेंट है, मैं हमेशा दूंगा। बट अगर आप सीरियस ट्रेडर हैं तो आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं HFCL के बिजनेस से। इंडिया का लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर और सप्लायर है OFC का। अब क्या है इसका मतलब? ऑप्टिकल फाइबर केबल। इसी के थ्रू टेलीकॉम कंपनी अपना नेटवर्क अक्रॉस इंडिया डिस्ट्रीब्यूट करती है। इसके अलावा HFCL वाईफाई और यूनिवर्सल ब्रॉडबैंड राउटर को डिजाइन, डेवलप और मैन्युफैक्चरिंग करती है। इंडिया में टेलीकॉम और नेटवर्किंग प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग के लिए HFCL को गवर्नमेंट के PLI स्कीम के अंडर 650 करोड़ का इंसेंटिव भी मिला है। HFCL one of the largest network implementer है डिफेंस इंडस्ट्री का। इसके अलावा main line Indian railway, metro में मॉडर्न कम्युनिकेशन और सिग्नलिंग सिस्टम पे भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। मुझे लगता है HFCL का बिजनेस थोड़ा टेक्निकल हो गया, इसको आसान भाषा में समझाते हैं। HFCL टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए टेलीकॉम इक्विपमेंट और ऑप्टिकल फाइबर केबल का मैन्युफैक्चरिंग और सिस्टम इंटीग्रेशन करती है। जो भी कम्युनिकेशन का काम होता है उसके लिए नेटवर्क या सिग्नल की जरूरत होती है और सिग्नल ट्रांसफर करने के लिए कई प्रोडक्ट की जरूरत होती है और HFCL इन्हीं टेलीकॉम प्रोडक्ट को बनाता है। और अभी के टाइम में नेटवर्क या सिग्नल के बिना रहना मुश्किल है। लगभग हर चीज टेक्नोलॉजी से कनेक्टेड है और टेक्नोलॉजी नेट पे डिपेंडेंट है। HFCL के कुछ प्रोडक्ट की बात करें, टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए optic fibre, micro cable, ribbon cable, WiFi, cloud based network management system, home mesh router ETC। Passive connectivity solution के लिए high density cabinet, fibre termination box, cable assemblies ETC। Defence electronics product में thermal vapour sight, high capacity radio, ground surveillance radar ETC। ये क्या है? HFCL के प्रोडक्ट। इन प्रोडक्ट के अलावा 5G प्रोडक्ट अंडर डेवलपमेंट में है। HFCL तीन मेजर इंडस्ट्री में काम करती है, जिसमें पहला आता है टेलीकॉम और केबल इंडस्ट्री, दूसरा डिफेंस इंडस्ट्री और तीसरा है रेलवे इंडस्ट्री। रेवेन्यू अब देख लेते हैं तो 83% टेलीकॉम और केबल से आता है, 15% डिफेंस से आता है, 2% रेलवे से, यानी रेलवे बहुत लोअर पे है जिसको ये इंक्रीज करना चाहते हैं। लोकेशन वाइज देखें तो 82.77% रेवेन्यू इंडिया से आता है और 17.23% एक्सपोर्ट से आता है। एक्सपोर्ट रेवेन्यू पिछले तीन साल में 88% CAGR से ग्रो हुआ है, जो एक बहुत अच्छा साइन है। कंपनी के मुताबिक 2028 तक ग्लोबली और इंडिया में मिला के टेलीकॉम और नेटवर्किंग प्रोडक्ट का टैम 550 बिलियन यूएस डॉलर तक हो सकता है। अब कहोगे ये कौन सी कहानी है टैम? तो टोटल एड्रेसेबल मार्केट। इसको एग्जांपल से समझ लीजिए। मान लीजिए आप शू का बिजनेस करते हैं और मार्केट में सिर्फ 100 लोग हैं, मतलब सिर्फ 100 लोगों को आप अपना शू सेल कर सकते हैं और यही 100 लोग हुए आपके टैम, जिनको जिनको आप अपना प्रोडक्ट सेल करने की कोशिश करेंगे। टेलीकॉम और नेटवर्किंग प्रोडक्ट के 550 बिलियन डॉलर के टैम में कंपनी का टारगेट है फाइनेंशियल ईयर 24-25 तक 800 से 1000 करोड़ का मार्केट कवर करने का। अभी कंपनी 138 करोड़ मार्केट कवर कर पा रही है। मतलब 2022-23 तक 138 करोड़ है, 24-25 तक 800 करोड़ जाने का टारगेट रखती है। परसेंटेज वाइज देखें तो क्या हुआ, 479.71% का ग्रोथ, बहुत ही ज्यादा है सोच से, राइट? लग रहा है ना ऐसा? इस टारगेट को अचीव करने के लिए कंपनी को लगातार ऑर्डर मिलना जरूरी है, इसलिए हमें देखना चाहिए ऑर्डर बुक का क्या स्टेटस है। तो रेलवे से एचएफसीएल को टेलीकॉम नेटवर्क इंप्लीमेंटेशन करने का ऑर्डर मिला है कानपुर और आगरा मेट्रो में। इसके बाद सूरत मेट्रो में भी 282.61 करोड़ का टेलीकॉम नेटवर्क इंप्लीमेंट करने का ऑर्डर मिला है एचएफसीएल को। प्राइवेट ऑर्डर देखें तो 575 करोड़ का ऑप्टिकल फाइबर केबल और टेलीकॉम इक्विपमेंट का ऑर्डर मिला है प्राइवेट कंपनी से। इसके अलावा ऑप्टिकल फाइबर केबल और एक्सेसरीज का 82.97 करोड़ का एक्सपोर्ट ऑर्डर भी मिला है। तो एक स्मॉल कैप की कंपनी के पास इतना ऑर्डर बुक सही है। 83% रेवेन्यू प्राइवेट क्लाइंट से आता है, 17% रेवेन्यू गवर्नमेंट क्लाइंट से आता है। Major client Jio, Airtel, Bharat Electronics, BSNL, Vodafone Idea, L and T, Tata जैसे नाम जो मैंने पहले बताया था। तो अब तक हम लोग कंपनी के business, revenue breakup, TAM, major client को देख चुके हैं और अब टाइम है कंपनी के फाइनेंशियल को देखने का, जिससे ये पता चले कि कंपनी सच में अच्छा कर रही है या सिर्फ दिख रही है। ये भी तो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो शुरू करते हैं एनुअल परफॉर्मेंस से। मार्च 2022 में एचएफसीएल का सेल था 4727 करोड़, मार्च 2023 में सेल था 4743 करोड़। परसेंटेज वाइज 0.33% का ग्रोथ हुआ सेल में। मार्च 2022 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट था 650 करोड़ और मार्च 2023 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट था 619 करोड़। Percentage wise minus four point seven six percent का फॉल ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि कंपनी का एक्सपेंस सेल से ज्यादा बढ़ा है। तो पिछले 5 साल का कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ है 12%, year over year quarterly sale growth है 21.1%, प्रॉफिट ग्रोथ है 9.95%। एनुअल और क्वार्टरली बेसिस पे कुछ खास दिक्कत नहीं दिख रही है। अब आते हैं कुछ और रेशियो को देखते हैं। जल्दबाजी नहीं करते हैं, समझते हैं, मेहनत करते हैं, तब stock सेलेक्ट कर रहे हैं। आरओई है 10.2%, 5 ईयर का एवरेज आरओई है 13.2%, आरओसी है 15.7%, 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 19.3%, डेट टू इक्विटी रेशियो 0.25, मतलब कर्ज कम है। कैश साइकिल 115 दिन, इंडस्ट्री का एवरेज कैश साइकिल है 40 दिन, मतलब एचसीएल को बहुत लेट पेमेंट आ रहा है, तो लिक्विडिटी इश्यू हो सकती है। होल्डिंग पैटर्न देखें तो 39.24% प्रमोटर के पास, 6.77% एफआईआई के पास, 2.78% डीआईआई के पास, 51.12% पब्लिक के पास। तो क्या इस होल्डिंग पैटर्न से आपको किसी कंपनी की याद आ रही है? कुछ दिन पहले ही मैंने इस पे वीडियो बनाई थी, वो stock अपने मार्केट का लीडर था, मगर पब्लिक होल्डिंग ज्यादा होने की वजह से वो share penny stock बन गया। जी हाँ, पब्लिक होल्डिंग ज्यादा होने की वजह से। ठीक ऐसा ही कुछ दिखता जा रहा है जहां पे प्रमोटर होल्डिंग काफी कम है और उसमें से भी 44.7% होल्डिंग प्लेस्ड है, मतलब प्रमोटर अपने share को गिरवी रखकर बैंक से लोन लिए हैं, उन्हें आगे काम करना है, यानी एक बहुत रिस्की मामला आ गया। 5 ईयर एनुअल और year over year quarterly basis पर फाइनेंशियल ठीक दिख रहा है, मगर करंट ईयर में प्रॉफिट फॉल होने की वजह से रिटर्न रेशियो बिगड़ गया है। इसके अलावा कंपनी का high cash cycle, promoter holding pattern, pledge share negative point है कंपनी के लिए, और इन पॉइंट की वजह से HFCL risky small cap की कैटेगरी में आ गया। तो यहां तक हम फाइनेंशियल तक समझ चुके हैं। अब टाइम है वैल्यूएशन देखने का, जिससे हमें यह पता चले कि अभी क्या कहानी है। तो करंट पी है 29.6, इंडस्ट्री का पी है 22.9, मतलब ओवर प्राइस्ड। पीजी रेशियो है 2.43, मतलब यहां भी महंगा है। बुक वैल्यू पर share है 22.6, तो जिस वक्त मैं वीडियो शूट कर रहा हूं करंट प्राइस चल रहा है 64.7, मतलब प्राइस टू बुक वैल्यू हुआ 2.86। इसके इंडस्ट्री का average price to book value है 3.18, मतलब पीई और पीजी के अकॉर्डिंग महंगा है, इंडस्ट्री के प्राइस टू बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग अंडर प्राइस है। तो ऐसे कंफ्यूजिंग सिचुएशन में हमें कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो ध्यान रखना चाहिए कि ये स्मॉल कैप की कंपनी है, और स्मॉल कैप कहते ही रिस्की फेविकॉल की तरह आके जुड़ जाता है। दूसरा ध्यान रखना है कि इसकी प्रमोटर होल्डिंग कम है, और जो है भी वहां भी प्लेज है, ये अच्छी बात नहीं है। और कंपनी का कैश साइकिल अपने इंडस्ट्री एवरेज से काफी ज्यादा है, जिसकी वजह से कंपनी को शॉर्ट टर्म में शायद इशू क्रिएट हो सकता है। इन सभी फैक्टर की वजह से stock डबल रिस्की हो गया, वैल्यूएशन महंगे हो गए। और यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, रिलायंस का नाम के कारण ये stock बहुत ज्यादा हाइप ले रखा है मार्केट में। जो वीडियो बनते हैं, आर्टिकल बनते हैं, ये बहुत ज्यादा हाइप है। बट प्लीज जहां जहां रिलायंस ने हाथ डाला है, चाहे वो आलोक इंडस्ट्री हो, फ्यूचर रिटेल हो, ऐसी कई कंपनियां हैं जो भैया कहाँ पे बैठी हैं ये समझने की आपको ज़रूरत है, मैं कुछ नहीं बोलूँगा। तो सिर्फ उसके पीछे ना जाएं। हर एक बिजनेसमैन अपने फ़ायदे के लिए काम कर रहा है, आपके फ़ायदे के लिए काम नहीं कर रहा है। तो मेरा फ़र्ज़ है आपको आगाह करना। तो ये एक रिस्की कहानी आके जुड़ती है जो ये कहती है कि ठीक है चलो, अगर लेने का भी मन बनाते हो तो पहले गिरने तो दो, करेक्ट वैल्यूएशन पे तो आने दो, फिर प्लान करना। ये बात अलग है कि अगर मैनेजमेंट अच्छे से काम करेगा तो ऐसा नहीं कि कर्ज लेने के बाद भी कंपनी कर्ज नहीं चुकाती है, ग्रोथ नहीं करती है, बिल्कुल करती है, उसके भी बहुत सारे एग्जाम्पल है। लेकिन वहां पर यह चीज बहुत क्लियर है कि ये क्या हुआ, तो रिस्क वर्ड इसी कारण तो आया कि मैनेजमेंट की सोच अच्छी हुई, मैनेजमेंट का विचार अच्छा हुआ, मैनेजमेंट का काम अच्छा हुआ, तो वो इसको निकाल के ले जाएंगे। और मैनेजमेंट का काम अच्छा नहीं हुआ, अगर सोच अच्छी नहीं हुई, तो वहां पर यह चीज उल्टी पड़ जाएगी। तो वहां पे कंपनी तो ऑर्डर दे रही है, वो ऑर्डर बंद कर देगी, उसके क्या जाएगा, उसके कुछ नहीं जाएगा, उसको कोई दूसरा वेंडर मिल जाएगा, लेकिन इन्वेस्टर का क्या जाएगा, उनका तो पूरा पैसा डूब जाएगा। तो इसलिए किसी नाम के पीछे जाके इन्वेस्ट ना करें। और ये जो 600 600 की कहानी बताई जा रही है, 60 रुपए का stock 600, जिसका मैंने भी थंबनेल डाला क्योंकि आपको आई ओपनर देना जरूरी था। मुझे लगता है रियलिटी चेक होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है हर ट्रेडर इन्वेस्टर के लिए, और मेरे लिए ये वीडियो एक रियलिटी चेक है, आप सब खुद सोचो। तो यानी मेरे लिए फाइनल समरी ये है, आओ तुम करेक्ट वैल्यूएशन पे आओ, फिर हम विचार करते हैं और तब हम और चीज़ देखेंगे कि ऑर्डर बुक क्या है, किस तरीके से, और तब हम इन्वेस्टमेंट का प्लान करेंगे। तो आपने क्या सीखा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और उनको जीतने का मौका मिलेगा मेरी बुक, और अगर आप चाहें तो आप ऑर्डर भी कर सकते हैं। आप लोगों की हमेशा डिमांड आती थी सर हम सीखना चाहते हैं बट हमारे पास पैसे नहीं है, तो आपका भाई अब आपके लिए लॉन्च कर चुका है फिनोविंग्स डॉट कॉम, जहां पर फिनोविंग्स एकेडमी के अंदर जब आप जाते हो तो वहां पर आपको अनगिनत चीज़ें सीखने को मिलती है, चाहे वो टेक्निकल एनालिसिस हो, फंडामेंटल एनालिसिस हो, म्यूचुअल फंड हो, इंश्योरेंस हो, पर्सनल फाइनेंस हो, सब कुछ मिलेगा। तो आप हमारी वेबसाइट पर जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपके सामने सब कुछ दिख रहा है। तो जब जब आप इस पर क्लिक करेंगे अंदर में आप एग्जाम दे सकते हैं, क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत ही यूनिक चीज करने की कोशिश की है और प्लीज इसको शेयर जरूर कीजिएगा जिससे सब सीख सकें। तो सबसे सही जवाब दिया है कोई हिंदी कहानियां नाइन करके हैं, तो उनका जवाब मुझे बहुत अच्छा लगा कि आज की वीडियो से सीखा कि किसी को भी फॉलो करो तो पूरा करो वरना ना करो। ये मुझे सबसे प्यारी बात लगी, क्योंकि आपने पहले भी टाटा एलेक्सी की वीडियो बनाई थी बट उस समय मैं वीडियो नहीं देखा था, देखता तो उस समय जरूर लेता। ये बिग लर्निंग है मेरे लिए। और टेक्निकल ब्रेकआउट होने पर आपने Telegram में ट्रेड दिया, वो मैंने जरूर लिया और पैसा कमाया। अब stock नीचे आने पर डरूंगा नहीं, सुनिएगा ध्यान से, बल्कि पहले वैल्यूएशन देखने की कोशिश करूंगा जिससे डर खत्म हो, क्योंकि मैंने आपको वीडियो में सिखाया था मोस्टली लोग क्या होता है stock गिरते हैं तो डर के मारे हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं क्योंकि बिना जाने समझे लेते हैं। वहां पर अगर आपको खरीदते समय भी वैल्यूएशन पता हो, गिरते समय भी वैल्यूएशन पता हो, तो आपको क्लियर रहेगा कि आखिर stock में क्या चल रहा है। तो प्लीज सर आप info at the rate Finowings dot com पर मेल कर दीजिए, तो अपना नंबर और एड्रेस दोनों, तो ये बुक आपको कुरियर हो जाएगी। और अगर आप नए हैं और बुक ऑर्डर करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उससे आप ऑर्डर कर सकते हैं।